Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं Kakore ki sabji. इसे kantola या परोरे के नाम से भी जाना जाता है। ककोरे में बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं जिन्हें मैं आपके साथ आगे शेयर करूंगी, तो बने रहिएगा वीडियो के एंड तक। सबसे पहले तो हम इन्हें कट कर लेते हैं। इन्हें मैंने पहले से धोकर वॉश करके रख लिया था। ककोरे को इस तरह से कट करते हुए इसके दोनों साइड के एजेस को निकाल दें। इसके पीसेस आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, पर मैंने इसे इस तरह से गोल शेप में काटा है। ककोरे में जो है बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। सबसे पहले तो ये वज़न कम करने में बहुत हेल्प करता है। ये बहुत ही लो कैलोरी होता है। दूसरा, ये डायबिटीज़ और बीपी को भी कंट्रोल करता है और ये स्किन के लिए भी बहुत अच्छा होता है, इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है और आँखों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। बरसात के मौसम में अगर आप इसे अपनी डेली डाइट में शामिल करते हैं तो शरीर को मजबूत बनाने के साथ साथ ये डाइजेशन भी ठीक रखता है। तो चलिए अब इसे हम बनाने की प्रोसेस में चलते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर दो बड़े प्याज लिए हैं, चार से पाँच लहसुन और एक इंच अदरक का टुकड़ा लिया है। इन सभी को पीस कर हमें इसका एक पेस्ट बना लेना है। ककोरे जो हैं ये बारिश के मौसम में ही ज़्यादा आते हैं, तो आप हफ्ते में दो से तीन बार इन्हें खाकर अपनी हेल्थ को बहुत ज़्यादा इम्प्रूव कर सकते हैं। इन सभी चीज़ों को मैंने जार में डाल दिया है। अब हमें इन सब का एक पेस्ट बना लेना है। तो यहाँ पर प्याज, अदरक और लहसुन का पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए, इस तरह से इतनी थिकनेस के साथ हमें इसे पीस लेना है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। सबसे पहले हम इसमें चार से पाँच टेबल स्पून तेल डालेंगे। इसे बनाने के लिए मैंने अभी गैस को मीडियम लो फ्लेम पर रखा है। तेल को अच्छे से गर्म हो जाने के बाद आधा टेबल स्पून जीरा डालें, आधा टेबल स्पून मस्टर्ड सीड्स भी डालेंगे यानी कि राई। अब इसमें हमें प्याज, अदरक, लहसुन वाला पेस्ट डाल देना है। इसके बाद इसे हमें इसी तरह चलाते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पर इसके लाइट ब्राउन होने तक भून लेना है। प्याज के इस पेस्ट को हमें भूनने के लिए इसी तरह लगातार चलाते रहना है। ये जो अदरक, लहसुन और प्याज की प्यूरी है इसे मैं लो फ्लेम पर सेक रही हूँ, जिससे हमारी प्याज अच्छे से सिक जाए, कच्चापन भी ना रहे। और इसमें मैंने तीन से चार लहसुन इस तरह से खड़े खड़े डाले हैं। प्याज को लो फ्लेम पर इसी तरह से चलाते हुए हमने भून लिया है और देखिए यहाँ पर इसका कलर चेंज हो गया है। ककोरे करेले की ही प्रजाति की सब्जी है, इसलिए थोड़ी सी कड़वी होती है, इसलिए इसमें प्याज जितना ज़्यादा डालेंगे ये उतनी अच्छी बनेगी। तो मैंने इसमें एक बड़ी प्याज को इस तरह से लच्छे में कट कर कर इसी में मिला लिया है। अब इन दोनों ही प्याज को हमें लो फ्लेम पर इसी तरह चलाते हुए सेक लेना है गोल्डन ब्राउन होने तक। प्याज अच्छे से सिक चुकी है। अब इसमें हम मसाले ऐड कर लेते हैं। सबसे पहले इसमें हम आधा टेबल स्पून हल्दी डाल देंगे, आधा टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर भी डालेंगे, साथ ही इसमें एक से दो टेबल स्पून धनिया पाउडर डालेंगे और आधा टेबल स्पून गरम मसाला भी डाल देंगे। और अब इन सभी मसालों को हमें प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो मसालों को अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है और प्याज भी हमने इसमें थोड़ा ज़्यादा ही डाला है। प्याज ज़्यादा डालने से क्या होगा ना कि ककोरों में प्याज की मिठास भर जाएगी और Kakore ki sabji जो है ना वो खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। अब इसमें हम ककोरे डाल देंगे। मेरी साइड तो इन्हें ककोरे बोला जाता है और आपकी साइड इन्हें क्या बोलते हैं मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा।
और अब इसे इसी तरह से हमें चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेना है, जिससे ये सारे मसाले ककोरे में भी मिल जाएँ। मसालों के साथ ककोरे अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं आधा टेबल स्पून नमक। ये लगभग 250 ग्राम ककोरे हैं, इसमें मैंने आधा टेबल स्पून नमक डाला है। अगर आप ककोरे की क्वांटिटी कम ज़्यादा रखते हैं तो आप उसके हिसाब से भी नमक ऐड कर सकते हैं। तो नमक को भी अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे हम तीन से चार मिनट ढक कर पकाएंगे। मैंने गैस को यहाँ पर लो फ्लेम पर कर दिया है। अब हम इसे पकने देते हैं। तो फ्रेंड्स, तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब इसे हम एक बार चेक कर लेते हैं। वैसे तो ककोरे लगभग पक चुके हैं, लेकिन इन्हें हम एक से दो मिनट के लिए एक बार और ढककर पकाएंगे। एक से दो मिनट हो चुके हैं। अब हम इन्हें फाइनली चेक कर लेते हैं। इस तरह से हमें ककोरे को चेक कर लेना है। तो ये देखिए, मैंने एक kakora लिया है यहाँ पर और इसे दबा कर देख लेते हैं। kakora लगभग पक चुका है। तो लीजिए, बहुत शानदार सी और एक स्पाइसी सब्जी बनकर तैयार हो गई है, बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स के साथ। और मैंने इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल का यूज़ भी नहीं किया है, क्योंकि हमने एक हेल्दी डिश बनाई है। आप इसे बरसात के मौसम में अपनी डाइट में ज़रूर शामिल कीजिए, इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। तो आप इसे इस तरह से एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बहुत पसंद आएगी। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया भी डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे मेरे आगे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली और नई रेसिपी के साथ।